गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? मैं Amit Kumar, knowledge track 24 online YouTube मंच पर आप सभी मित्रों का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आप लोगों की तैयारी शानदार तरीके से चल रही होगी। जैसा कि आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे AIIMS कॉमन रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन के एडमिट कार्ड का, तो कल ही मैंने अपने एक पोस्ट में बताया था कि एडमिट कार्ड जारी होने की 100 परसेंट संभावना कल ही हो रही है, लेकिन कुछ टेक्निकल इश्यूज के कारण 12 दिसंबर 2023 को एडमिट कार्ड जारी नहीं हो पाए। लेकिन आज 13 दिसंबर 2023 के मध्यरात्रि तक निश्चित रूप से एडमिट कार्ड जारी हो जाएँगे। लेकिन फ़िलहाल में सिटी इंटीमेशन जारी कर दिया गया है। जी हाँ, आप फटाफट AIIMS दिल्ली के एग्जामिनेशन सेक्शन में जा कर के या फिर C R E AIIMS exam dot A C dot in पर जा कर के लॉगिन करिए और आपका सिटी किस शहर में दिया गया है और किस स्टेट में दिया गया है फटाफट देखिए। साथ ही साथ AIIMS के द्वारा 12 दिसंबर 2023 को एक इम्पोर्टेंट नोटिस जारी किया गया है जो कि सभी कैंडिडेट के लिए अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि इस नोटिस के द्वारा आप देखेंगे कि आपका एग्जामिनेशन जो है वो किस दिन है और वो उसका टाइमिंग क्या है, मॉर्निंग शिफ्ट में है या इवनिंग शिफ्ट में है, यह भी आपको पता चलेगा। साथ ही साथ आपको इस बात के लिए भी AIIMS के दिल्ली के द्वारा इंस्ट्रक्ट किया गया है कि आप अपनी वरीयता यानी आपका जो पोस्ट प्रेफरेंस होगा, जो आप किस AIIMS के लिए जॉब करना चाहते हैं, उस प्रेफरेंस को आपको डालना होगा। देखिए, इससे पहले भी नॉर्सेट में नर्सिंग ऑफिसर के लिए जो रिक्रूटमेंट आता था उसमें भी इसी तरह का प्रोसेस किया जाता था। यह कोई नई बात नहीं है, इसीलिए आप लोग ज़्यादा इसे देख करके पैनिक ना हो, क्योंकि AIIMS के द्वारा इससे पहले भी नॉर्सेट के अधीन जो भी रिक्तियाँ नर्सिंग ऑफिसर के लिए ली जाती थी उसमें भी इसी तरह का नोटिफिकेशन के द्वारा जो है कौन सा AIIMS में आप जॉब करना चाहते हैं उसका प्रेफरेंस लिया जाता था। तो ठीक उसी प्रकार से इसमें भी प्रेफरेंस देना है और ये प्रेफरेंस बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि यदि आप प्रेफरेंस का सिलेक्शन नहीं करते हैं तो यह माना जाएगा कि आप जो है इस AIIMS के रिक्रूटमेंट के प्रति नेग्लिजेंस बरत रहे हैं और आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। साथ ही साथ एक फ्रेंड इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि आपका जो प्रेफरेंस होगा AIIMS सिलेक्शन का वो समझ बूझ करके अच्छे ढंग से डालिएगा, क्योंकि एक बार आपने जिस AIIMS के लिए प्रेफरेंस दे दिया है वो चेंज नहीं होगा। और आपको जो AIIMS का प्रेफरेंस अपनी वरीयता जि, जिस जिस AIIMS को आप सेलेक्ट किए हैं वो आपको अपने मेरिट के अनुसार मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आपने जो सेलेक्ट कर लिया वो मिल ही जाएगा। अगर आपका रैंक अच्छा है तो फिर आपका जो है जिस प्रेफरेंस में आपने जिस AIIMS के लिए दिया है और वहाँ पर जो है उसका कट ऑफ को आप पार कर पा रहे हैं तो वो AIIMS आपको इजी वे में मिल जाएगा। उदाहरण के लिए आप समझ लीजिए, यदि आप AIIMS जोधपुर में जॉब करना चाहते हैं और AIIMS जोधपुर में एलडीसी के लिए ओबीसी का कट ऑफ मान लीजिए अगर 70 परसेंट गया है और 70 परसेंट आप पा लिए हैं या फिर 70 परसेंट से अधिक आपका मेरिट लिस्ट में मार्क्स आया है तो निश्चित रूप से आपको AIIMS जोधपुर मिल जाएगा। यदि आप यदि AIIMS जोधपुर के लिए 70 परसेंट कट ऑफ गया है और आप उतना नहीं कर पा रहे हैं और इसके अलावा मान लीजिए AIIMS कल्याणी है, उसमें जो है एलडीसी पोस्ट के लिए कट ऑफ 64 परसेंट गया है और आपके जो है मार्क्स मान लीजिए 66 परसेंट है, कहने का अर्थ यह हुआ कि 70 परसेंट से बिलो हैं तो आपको AIIMS जोधपुर तो नहीं मिलेंगे, लेकिन चूंकि AIIMS कल्याणी में 64 परसेंट पे ही मेरिट एलडीसी पोस्ट के लिए ओबीसी कैटेगरी के लिए लिया गया है और आप 66 परसेंट पाए हैं तो निश्चित रूप से आपको AIIMS कल्याणी मिल जाएगा। तो सबसे पहले ये करें कि आप जिस AIIMS में जॉब करना चाहते हैं, जो भी आपका AIIMS पसंदीदा है उस AIIMS को आप सेलेक्ट करें और इसके बाद वरीयता को ध्यानपूर्वक देखें। सबसे पहला जो आपके घर के नज़दीक है, जहां से आपको इजी इजी होगा जॉब करने में, उसे प्राथमिकता दें। आपके निकट का जो AIIMS है उसे प्रेफरेंस में पहले पे रखें। इसके बाद फिर आप अपना डिस्टेंस को देख लें, सुविधा को देख लें, जो कहाँ पे जॉब करना आपके लिए इजी होगा उसके अनुसार से आप AIIMS को का प्रेफरेंस को सेलेक्ट कर सकते हैं। अब बात बच गई बात बच गई एग्जामिनेशन का। तो देखिए एग्जामिनेशन तो मैं पहले ही बता रहा था कि एग्जामिनेशन का डेट जो है वो एक्सटेंड नहीं होगा। हर हाल में जो है एग्जामिनेशन 18 दिसंबर और 20 दिसंबर को ही होंगे। तो जैसा कि आपके स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा, 18 दिसंबर सोमवार को सुबह की पाली 9 बजे से लेकर के 12 बजे तक और शाम की पाली जो होगी वो 3 बजे से लेकर के शाम में 6 बजे तक। और फिर 20 दिसंबर बुधवार को एक ही पाली संध्या काल में 3 बजे से लेकर के 6 बजे तक जो है एग्जामिनेशन लिया जाएगा। अब देखिए वीडियो लंबा नहीं हो इसलिए मैं शॉर्टकट में कंक्लूजन के साथ यह बताना चाहता हूँ, चूँकि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने क्या किए हैं कि एक से अधिक पद के लिए आवेदन दिए हैं, तो फिर उसको क्या किया गया है कि ग्रुप वाइज कर लिया गया है। अब ग्रुप वाइज को भी आप इजी वे में समझ लीजिए, क्योंकि इससे आपको क्या होगा कि सारा कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। ग्रुप वाइज का मतलब ये हुआ कि मान लीजिए आपने असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर पद के लिए आवेदन दिया, इसके साथ साथ आप एजुकेटिव असिस्टेंट या फिर ऑफिस असिस्टेंट या फिर जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, ये दोनों ग्रुप के लिए जो है आप ऑनलाइन आवेदन दिए। तो क्या होगा कि जो समान ग्रुप के पोस्ट के लिए आपने ऑनलाइन आवेदन दिए हैं तो उसके लिए एक ही डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन आपको क्लियर करना होगा। एक ही डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट को अब आप कैसे पहचानेंगे, तो देखिए क्लर्कियल कैडर का जो पोस्ट है उसके लिए भी कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। आप यहाँ देखिए, इससे आपको क्या होगा कि पता चल जाएगा। यहाँ देखिए, ये आपका रहा स्क्रीन पे दिख रहा होगा। देखिए असिस्टेंट डाइटिशियन और डाइटिशियन, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, पोस्ट कोड टू और पोस्ट कोड एटीन, चूँकि दोनों जो है सिमिलर लेवल के पोस्ट हैं, भले ही उनका डेजिग्नेशन अलग हो, उनका पे लेवल अलग हो, लेकिन पोस्ट की कैटेगरी जो है वो सेम है डाइटिशियन से संबंधित। तो उसको क्या किया गया है कि सेम ग्रुप वाले जो पोस्ट हैं उसके लिए एक डोमेन स्पेसिफिक आपको सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन देना होगा और इससे जो आपके मेरिट बनेंगे उसको सीरियली अलग-अलग पोस्ट के लिए कैटेगरी वाइज कर दिया जाएगा। ठीक उसी प्रकार से जैसा कि मैंने बताया, देखिए assistant administrative officer, junior administration administrative officer, office assistant और एजुकेटिव असिस्टेंट, चूँकि ये और एक ट्रांसपोर्ट सुपरवाइजर, चूँकि ये सिमिलर लेवल के पोस्ट हैं तो इनका जो डोमेन स्पेसिफिक होगा वो समान कैटेगरी का होगा। तो यही डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट का जो है आपका मेन जो है कंक्लूजन है। इसके बाद देखिए हॉस्पिटल अटेंडेंट हो गया, लेब अटेंडेंट हो गया, इसके बाद ऑफिस अटेंडेंट हो गया, अटेंडेंट लेवल का जो भी है उसके लिए जो है एक ही प्रकार के आपका डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन आपको देना होगा। तो इसका कंक्लूजन यही है। अगर आपने मान लीजिए कि अलग-अलग पोस्ट के लिए अप्लाई किया है जिसका कि डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट का कोड या फिर यूँ समझिए कि डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट का सिलेबस डिफरेंट है, तो फिर आपको जितने भी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है उन सारे एग्जामिनेशन का जो डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट होगा उसे देना ही होगा, वो अलग-अलग देना होगा। फॉर एग्जांपल के लिए आप समझिए कि मान लीजिए आपने जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट या फिर एलडीसी पोस्ट के लिए आवेदन दिए हैं, अर्थात क्लर्कियल कैडर के लिए आवेदन दे दिए हैं और फिर आपने इलेक्ट्रीशियन पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर दिया है। एक तरफ से आप नॉन टेक्निकल पोस्ट के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन दिए हैं और दूसरी तरफ से आप इलेक्ट्रीशियन पोस्ट जो कि टेक्निकल कैडर में आता है उसके लिए आपने आवेदन दिया है, तो फिर आपको दोनों डोमेन स्पेसिफिक अलग-अलग देने होंगे। क्योंकि इलेक्ट्रीशियन का जो डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट होगा वो टेक्निकल पार्ट का होगा, उसमें जो क्वेश्चन आएंगे चालीस वो टेक्निकल क्वेश्चन रहेंगे। तो फिर इस सिचुएशन में आपको दोनों डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट के प्रश्न पत्र को हल करने होंगे। चलिए, इसके बाद अब एक बात बच गई कि इसमें बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो रहे हैं कि फिर किस प्रकार से हमें डोमेन स्पेसिफिक को देना होगा। तो देखिए, डोमेन स्पेसिफिक का यही चीज़ जैसा कि मैंने अभी तुरंत आपको बताया है कि डोमेन स्पेसिफिक में जो सिमिलर पोस्ट है उसके लिए कोड वाइज करके, जैसा कि आप देख रहे हैं, देख पा रहे होंगे कि कोड वाइज करके जिस जो सिमिलर पोस्ट है उसके लिए सिमिलर ग्रुप में डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट को जो है डाल दिया गया। अब जैसे कि आप यहाँ पे देखिए थर्टी सेवन नंबर में, थर्टी सेवन में देखिए perfusionist, data entry operator grade A, junior administrative assistant, junior scale steno, junior warden, personal assistant, private secretary, senior administrative assistant और स्टेनोग्राफर, ये सारे जो है इसके लिए डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट जो है कोड ग्रुप में एक ही रखे जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आप निश्चित रूप से इसे आप समझ गए होंगे। इसके साथ साथ परिणाम की कैसे तैयारी होगी, परिणाम अर्थात रिजल्ट जो है किस प्रकार से प्रिपेयर किया जाएगा, तो जैसा कि हमने बताया कि रिजल्ट जो है वो सीबीटी एग्जामिनेशन के आधार पर प्रत्येक पोस्ट के लिए अलग से मेरिट तैयार किया जाएगा। आपने जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है उसका क्या कट ऑफ जाएगा उस हिसाब से जो है मेरिट तैयार किया जाएगा और जनरल कॉमन पेपर और डोमेन स्पेसिफिक पेपर दोनों को मिला करके मेरिट लिस्ट 80 मार्क्स में तैयार किए जाएंगे। इसके बाद एक चीज़ और देख लीजिए कि जैसे ही रिजल्ट पब्लिश होगा तो आपको ज़्यादा लंबा चौड़ा समय नहीं दिया जाएगा। ऐसा नहीं है बैंक एसएससी रेलवे की तरह कि आपको छः महीने साल भर का समय दे दिया जाएगा। तुरंत पाँच दिन के अंदर, एकदम पाँच दिन के अंदर आपकी ज्वाइनिंग होने वाली है। तुरंत जैसे ही परिणाम घोषित होता है तो पाँच दिन के अंदर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और जिस AIIMS के लिए आप सेलेक्ट हुए हैं उस AIIMS में आपको रिपोर्ट करना होगा। यह भी देखिए स्पष्ट रूप से क्लियरली लिख दिया गया है, जैसा कि आपके स्क्रीन स्क्रीन पे दिख पा रहा होगा। रिपोर्टिंग आपको करनी होगी। जैसे ही रिजल्ट घोषित होता है तो रिजल्ट घोषित होने के बाद आपने मान लीजिए AIIMS भोपाल के लिए सेलेक्ट किया है या फिर आपने मान लीजिए कि AIIMS बठिंडा के लिए प्रेफरेंस दिया है और AIIMS बठिंडा के जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है उसके कटअप को आपने उस कैटेगरी में पार कर लिया है, तो फिर रिजल्ट पब्लिश होने के पाँच से छः दिन के अंदर आपको वहाँ पे रिपोर्ट करना होगा। इतना जान लीजिए कि ये बहुत ही फास्ट AIIMS का काम होता है। AIIMS का जो रिक्रूटमेंट होता है, इससे पहले भी मैंने बताया था कि एक महीने के अंदर आप एकदम निश्चित रूप से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो जैसा कि AIIMS दिल्ली के द्वारा ये नोटिफिकेशन में भी बताया गया है कि परिणाम घोषित होने के पाँच दिन के भीतर दस्तावेज सत्यापन और आगे की आवश्यक कार्रवाई के लिए संबंधित आवंटित संस्थान में रिपोर्ट करना होगा।
अब एक चीज़ और भी होता है कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होते हैं जिनके पास सारे डॉक्यूमेंट तैयार नहीं हो पाते। मान लीजिए ओबीसी आपका पुराना है, एनसीएल का कोई लफड़ा है, या फिर रेसिडेंस आपका पुराना है, या कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कि आपका मूल सर्टिफिकेट है, ओरिजिनल सर्टिफिकेट है, वो आपके पास अवेलेबल नहीं है। तो इस सिचुएशन में क्या होता है कि आप जिस AIIMS में आपका सिलेक्शन हुआ है वहाँ पर वहाँ पर आपको लिख करके देना होगा, उनसे रिक्वेस्ट करना होगा कि टाइम देने के लिए, और यदि वहाँ से टाइम दे दिया जाता है, आपको टाइम मिल जाता है, तो फिर आप उस टाइम के अंतर्गत उस जितने दिन का आपको समय दिया गया है उसके अंदर आपका जो एसेंशियल डॉक्यूमेंट है उसको जमा करना होता है। तो इसको लेकर के भी आप पैनिक ना हो, आप ये ना सोचें कि मेरे पास सारा डॉक्यूमेंट नहीं है तो फिर कैसे होगा, पाँच दिन के अंदर कैसे बनेंगे। देखिए, जिस संस्थान में आपका सिलेक्शन होगा, मान लीजिए आपका सिलेक्शन AIIMS देवघर में हो गया, या फिर मान लीजिए आपका सिलेक्शन AIIMS कल्याणी में हो गया, या जिस AIIMS के लिए भी आपने प्रेफरेंस दिया है, क्योंकि मेरिट के अनुसार से ही आपको प्रेफरेंस मिलेगा, तो आपको पाँच दिन के अंदर वहाँ इन्फॉर्म करना होगा और साथ ही साथ डॉक्यूमेंट नहीं है तो रिक्वेस्ट करनी होगी। और जनरली ऐसा नॉर्सेट में भी देखा गया है, AIIMS पटना में भी बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं अभी फ़िलहाल में जॉब कर रहे हैं, जिनके पास की मान लीजिए वो पूर्व में जॉब में थे और उनके पास एनओसी नहीं था, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट नहीं मिला था, तो फिर इन्होंने AIIMS पटना से रिक्वेस्ट किया कि एनओसी के लिए टाइम देने के लिए रिक्वेस्ट किया गया। तो फिर जो है जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है जहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं, वहाँ पर आपके रिक्वेस्ट को मान लिया जाता है जनरली, और एक समय सीमा दे दिया जाता है कि आप उस समय सीमा के भीतर अपना सारा डॉक्यूमेंट ला करके जमा कर दें। तो फ्रेंड्स, इसके लिए भी आप ज़्यादा पैनिक ना हो कि कैसे क्या होगा, रिजल्ट जैसे ही आएगा, इस मोस्टली स्टूडेंट के पास तो डॉक्यूमेंट होता ही है, लेकिन जो गवर्नमेंट जॉब में हैं या फिर एनओसी नहीं ले पाए हैं तो वे भी जो है अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का समय चूँकि बहुत ही कम रहता है, तो अभी से ही इसमें आप देख लीजिए कि किस तरह से आपको इजी वे में एनओसी मिल जाए, ये सब बातें को और जो जॉब में नहीं है वो सारा डॉक्यूमेंट को जो है बनवा लीजिए। और चूँकि समय कम है तो प्रोसेस आप कर सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा बेहतर यह होगा कि आप फ़िलहाल भाग दौड़ ना करते हुए अपने प्रिपरेशन पे ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि जो डॉक्यूमेंट नहीं है उसके लिए आपको समय दिया जाएगा, एकदम बेफिक्र रहिए, बिल्कुल समय मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फ़िलहाल फटाफट जा कर के AIIMS की वेबसाइट पे लॉगिन कीजिए और देखिए कि आपका सिटी और स्टेट कहाँ दिया गया है, और साथ ही साथ आप अपने AIIMS प्रेफरेंस को भी भर लीजिए और यदि कोई कन्फ्यूजन होती है तो निश्चित रूप से आप कमेंट सेक्शन में बताइए, आपकी पूरी तरह से हेल्प की जाएगी। क्योंकि इससे पहले भी नॉर्सेट में कुछ कैंडिडेट जो कि as a nursing officer selection हुए थे, उन्होंने किस प्रकार से किया था और सही प्रोसेस इसका क्या है, वो सारी जानकारी आपको दी जाएगी। चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो।